Welcome everyone, welcome back to my channel. Uh, hope everyone is safe, sound and healthy inshallah ताला। आज है Sunday and Sunday means fun day. तो आज हम बनाने जा रहे हैं चीज़ ऑमलेट। संडे का स्पेशल नाश्ता होना चाहिए ना, तो इस वजह से हम बनाने जा रहे हैं चीज़ ऑमलेट। चीज़ ऑमलेट के लिए क्या चाहिए वो मैं आपको बता देती हूँ। पहले आपको चाहिए वेजिटेबल्स, जो भी आपको इसमें अच्छी लगती हैं, जो बेसिक हैं मैं वो यूज़ कर रही हूँ। कैप्सिकम हो गया, अनियन, ठीक है, tomato and green chilli and fresh जो कोरिएंडर है वो मैंने ले लिया। मेरे पास स्पाइसेस वाला पूरा ये जो है बॉक्स वो है। उसके बाद टू एग्स मैं इसमें यूज़ करूँगी, ठीक हो गया। उसके बाद फिर आपके पास uh, जो भी चीज़ अवेलेबल है आप वो यूज़ करेंगे। आपके पास स्लाइस है चीज़ का आप वो यूज़ करेंगे। आपके पास बॉक्स है आप वो यूज़ करेंगे। तो इन चीज़ों को कर लेती हूँ मैं साइड पे। सबसे पहले बस आ, जो है ये एक्स्ट्रा चीज़ें रिमूव कर लेते हैं, साइड पे कर लेते हैं, ठीक हो गया। अच्छा जी, अब हम क्या करेंगे कि कट कर लेंगे ये जो मेरे पास वेजिटेबल्स हैं, ठीक है। तो एक मैं लूँगी स्लाइसर, एक लूँगी नाइफ़, ठीक है, और इसको हम करते हैं जी कट, ठीक हो गया। चलो जी, तुम भी आ जाओ, तुम भी आ जाओ, और तुम भी आ जाओ, तुम भी आ जाओ, तुम ज़रा बाद में आना, ठीक हो गया। अच्छा जी, तो हम स्टार्ट कर रहे हैं कट करना। इसको मैं कर लूँगी कट, ठीक है जी। जो भी शेप आपको अच्छी लगती है आप उसकी कट कर लें, ठीक है। ओके जी, जल्दी जल्दी हम कर लेंगे इसको cut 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 और कट, ठीक है। सारी वेजिटेबल्स को आपने फाइनली चॉप कर देना। आपको कोई भी शेप अच्छी लगती है आपने उसके मुताबिक जो है वो कट कर लेना है, ठीक है, और कटा कट बना देना है बस, ठीक हो गया।
अच्छा जी तो कटिंग करने के बाद हम लेंगे एक बाउल, ठीक है, और एक लेंगे फोक, उसमें डालेंगे टू एग्स, बारी बारी इसमें ऐड करेंगे, ठीक है। ये गया जी पहला एग, उसके बाद चला गया जी दूसरा वाला जो एग था वो भी हमने डाल दिया, ठीक है। अब हम इसको कर देंगे अच्छी तरह से मिक्स, स्पीड और speed mix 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 mix, ठीक हो गया। इतना मिक्स करेंगे, इतना मिक्स करेंगे कि योक और जो एग वाइट है ना, उनकी सारी नाराज़गियाँ ख़त्म हो जाएं और ज़िंदगी भर के लिए वो इकट्ठे हो जाएं और हंसी खुशी रहना हो जाएं, ठीक है। अच्छा जी, तो हमने कर लेना है मिक्स, ठीक है। बस एक सिंपल सी बात है, अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है, ठीक है। मिक्स कर लिया हम लोगों ने। अब हम इसमें ऐड करेंगे अपने स्पाइसेस ऐड करेंगे, बिल्कुल सिंपल से मसाले जो हैं हम इसमें ऐड करेंगे बेसिक, ठीक है, क्योंकि क्योंकि वो CHEESE OMELETTE है, ठीक है। तो पिंच ऑफ हल्दी और वन जो है फोर्थ वो मैंने सॉल्ट ऐड किया एक अंडे के हिसाब से, वन फोर्थ मैंने रेड चिली वो ऐड किया, ठीक है। और अगेन इतनी ही क्वांटिटी दूसरे जो अंडा था उसको माइंड में रख के दोबारा इतनी इतनी क्वांटिटी मैंने इसमें ऐड कर दी। और फिर हम दोबारा इनको अच्छी तरह से यकजा कर लेंगे, ठीक है, मिक्स कर लेंगे, यानी कि बहुत अच्छी तरह से mix and mix and mix, ठीक हो गया। और अच्छी तरह से कंबाइन करो, मिक्स करो, ठीक हो गया। अच्छा जी, अब जो हमने वेजिटेबल्स जो थी, जो कटाकट अपने पास रखी हुई थी ना, ठीक है, वो हमने इसमें ऐड कर दें, ठीक है। और आप देख लें कि इतनी ही आपको रिक्वायर्ड है, आपको ज़्यादा अच्छी लगी है आप इसमें सारी की सारी ऐड कर दो। अगर आपको बहुत ज़्यादा भरी हुई ज़्यादा वेजिटेबल्स नहीं अच्छी लगती तो बस भाई इतनी ही काफ़ी हैं, ठीक है। और ये जो कटिंग बोर्ड है उसको हम कर देंगे साइड पे, ठीक है। वेजिटेबल्स को अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। अच्छा, इसमें फ्रेश वाला जो धनिया था वो भी मैंने ऐड किया हुआ था और ग्रीन जो चिली थी मैंने वो भी ऐड कर दी थी, ठीक हो गया। अब हम अपना जो पैन है वो रख देंगे चूल्हे पे। मैंने जो फ्लेम है वो ऑन कर दिया। अब इसमें थोड़ा सा ऑयल डालेंगे, ठीक है, और जितनी देर में जो है ये गर्म हो रहा है, हम क्या करेंगे, अपना चीज़ जो है वो कटाकट मैंने आ, कर लिया था, ठीक है। और मैंने बारीक बारीक इसके जो स्लाइसेस थे वो मैंने कट करके जो है ऑफ़ कैमरा रख दिए थे और आपको ये मैंने दिखा दी कि नाइफ़ के साथ मैंने ऐसे ऐसे कट कर दिया, ठीक हो गया। अब हम बैक टू द पैन, अब पैन को हम थोड़ा सा ऑयल डालेंगे, ठीक है। वैसे तो अगर आप ना भी डालें या ब्रशिंग भी कर देना तो इनफ है, लेकिन हम लोग हैं जी पंजाबी और ऊपर से हैं हम पाकिस्तानी, ठीक हो गया। तो हमें ऑयल जो है वो ज़्यादा अच्छा चीज़ें फ्राई हुई भी अच्छी लगती हैं। तो खैर अब हमने वेट करना है कि ऑयल हमारा गर्म हो गया हो गया हो गया, यानी मिजाजन जो है ना वो बहुत उबला हुआ हो गया, गर्म हो गया, ठीक है। अच्छा, अब आपका पैन जो है वो रेडी जब हो जाए ना तो फ्लेम को आप आहिस्ता कर दें, ऐसे ना हो कि आप अंडा डालें और वो जल जाए, ठीक है। आपने स्लो टू मीडियम आंच पे जो है वो इसको कुक करना है। अब हम अपना जो बैटर था अंडे वाला वो ट्रांसफ़र कर देंगे पैन पे, ठीक है। पैन पे ट्रांसफ़र करके इक्वली जो है वो उसको कर लेंगे, स्प्रेड कर लेंगे, ठीक है, फैला देंगे भाई, ठीक हो गया। अब मेरे पास जो चीज़ पड़ा हुआ था, ठीक है, मैंने आपको आ, कट हुआ हुआ पहले भी दिखाया था, ठीक है, उसको हाफ साइड के जो है वहाँ पे फैला के रख देना, ठीक है। और बिल्कुल हाफ साइड पे आपने इसको स्प्रेड करना है क्योंकि हमने इसको फोल्ड करना है, चीज़ मेल्ट हो जाएगा, ठीक है, या ठीक। तो इसके लिए हाफ पोर्शन पे मैंने चीज़ स्प्रेड कर दिया, ठीक हो गया। थोड़ी देर हम इसको जो है वो पका लेंगे हल्की सी आंच पे और फिर हम फ्लिप करने की कोशिश करेंगे, ठीक है।
चलो जी, हो गया फ्लिप। फ्लिप करने के बाद जो है हम थोड़ा थोड़ा बीच में कट कर लेंगे और you know design बना लेंगे थोड़े से शशके, ठीक है। और ये आपका हो जाएगा प्रेजेंटेशन के लिए तैयार। बस थोड़े से सेकंड इंतज़ार करने के बाद आप देखेंगे। ये देखें जी कितने मज़े का और कितना YUMMY लग रहा है, ठीक है। आप भी ज़रूर ट्राई करिएगा। और अब मैं इसको खाऊंगी ब्राउन ब्रेड के साथ, ठीक है। उनको भी ग्रिल कर लूँगी लाइट सा पैन पे और उसके बाद फ्लिप कर दूँगी और एंजॉय करूँगी। चलें जी, ये होता है तो आपको मैं दिखाती हूँ कि इसकी फ़ाइनल लुक कैसी थी। But before that please make sure कि आपने लाइक कर दिया, सब्सक्राइब कर दिया और प्लीज़ अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो आप कमेंट में बताना।
Check the time. It's never what it feels like, just throw me a dime. If everything was good, then you would feel alive. If everything was good, then you would feel alive. Everything was good, then you would feel alive. If everything was good, then you would feel alive.